नमस्कार दोस्तों आपको पता है बहुत ही जल्द जैपान में टोकियो ओलंपिक्स 2020 होने वाला ध्यान रखेगा इसको अभी भी 2020 ओलंपिक्स ही बोलेंगे 2021 नहीं बोला जाएगा क्योंकि जैपान ने डिसाइड किया कि ऑल्दो ये एक साल डिले हो गया है लेकिन जो स्केड लगे रहते हैं तो यहाँ पर क्या हुआ था कि चाइनीज स्पॉंसर कर रही थी पहले भी चाइनीज स्पॉंसर कर रही थी तो यहाँ पर भी चाइनीज कंपनी के दौरा स्पॉंसर किया जा रहा था लेकिन इस बार भारत ने मना कर दिया है कि यहाँ पर चाइनीज स्पॉ इसके बारे में details से समझेंगे कि exactly हुआ क्योंकि पहले तो भारत ने accept कर लिया था और जिस एक दिन के बाद ही यहाँ पर हमने change कर दिया तो कई सारे question है क्या भारत को ऐसा करना चाहिए नहीं करना चाहिए चलिए देखते हैं इसको अच्छे से समझेंगे अगर आप UPSC की त् इसके बारे में सारी जानकारी आपको description में मिल जाएगी वहां से आप हमारे आपको भी download कर सकते हैं exactly हुआ क्या है भारत की तरह से जो represent किया जाता है Olympics के अंदर it is by IOA Indian Olympics Association इन्होंने यहाँ पर announce किया है कि भारत के जो athletes हैं जो Tokyo Olympics में participate कर रहे हैं they will wear unbranded sports apparel तो यहाँ पर जो और यह decision जस्ट एक दिन के बाद दिया गया एक दिन पहले आप देखोगे official launch किया गया था यहाँ पर जो भी kits होते हैं जो t-shirt आपने देखोंगे cricket के समय भी BCCI जब नया कोई t-shirt वगरा launch करती है तो इसको reveal किया जाता है उसी प्रकार से Indian Olympics Association के द्वारा यहाँ पर t-shirts वग farewell में आपको मिलेगा shoes कई सारे लेकिन ज़्यादा तर आपको badminton में sponsorship मिलती है तो यह जो company है Chinese company है वो जो भी कुछ sports related चीजें Indian athletes के पास आती वो यहाँ पर दिया जाता चाहे sports attire हो गया जो भी कुछ हो गया तो अब यहाँ पर joint statement जारी किया गया है Indian Olympics Association के President और Secretary की दोरा और का है कि यहाँ पर जो लोगों का sentiment है देश के sentiment है उसको देखते वे हम इसको वापस ले रहे हैं यहाँ पर मैं आपको यह भी पता दो कि पहली बार ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है देश में पिछले क्योंकि एक और साल से आप देखोगे जिस तरह के relations रहें पिछले साल IPL का जो sponsorship था वहाँ पर भी वीवो को हटा गया था वीवो अलग हो गया था लेकिन उसके बाद वापस से इस साल आ गया तो इस तरह की चीज़ें आपको मिलेंगी कई सारे चैनीज आप्स वगरा इसको बंद किये गया थे तो सबसे पहले यहाँ पर थोड़ा और डीटेज मे अगरा को बलाए गया एक बड़ी सेर्मनी हेल्ट की गई थी मीडिया हाउसे आई थी और यहाँ पर एक चीज़ नोटीस किया गया कि उनके टीशर्ट के उपर किट्स के उपर जो भी कुछ है वो लीनिंग के द्वारा जो है स्पांसर किया गया है और यह जो पूरा डील है करी 5 करोन के आसपास बताए जा रहा था तो इसके अंदर होता किया है ना कि जो भी कुछ हो गया चाहें स्पोर्ट्स टीशर्ट बैग हर एक चीज़ जो भी इंडियन एथिर्ट्स के पास आता वो आपका यही कंपनी प्रोवाइड करती लोगों अगर लगा कर और इंडिय का जो लोगो है sponsor है वो देखने को मिलता है लेकिन अब यहाँ पर क्योंकि decide कर दिया गया है और जो decision है यहाँ पर Indian Olympics Association ने बताया कि हमने sports ministry के कहने पर किया है यहाँ पर sports ministry ने guide किया कि देखो इसको सुधारों करके और तब जाकर यहाँ पर leaning को हटा भीया गया है पूरे sponsorship से लेकिन question यहाँ आता है कि क्या पहली बार ऐसा हो रहा है कि Olympics के अंदर भारत जो है वो Chinese company को sponsor करती अगर करने वाली होती तो अब तो cancel हो गया है मैं आपको बता दो ऐसा नहीं है पिछले 5 साल पहले भी अगर आप देखोगे यहाँ पर Rio Olympics जो हुआ था क्योंकि 5 साल हो चुके लीनिंग नहीं sponsorship किया था तो काफी बड़ी giant company है बड़ी मात्रा में ये लोग sponsorship करते हैं यहाँ पर question यहाँ पर कुशन यहाँ आता है कि इसको रिवोक क्यों किया गया तो Indian Olympics Association का बयान आया है कि public sentiment अब यह बहुत बड़ी चीज हो जाती है पिछले एक देर साल से आपने दे sentiment को लेकर apps वगरा जो है cancel किये गए और वीवो को भी BCCI का IPL वगरा है उससे हटना पड़ा था और especially यह भी बताया जा रहा है कि लगतार जिस तरह से social media पर criticism आ रहा है चाइना का उसको देखते वे इसको हटाया गया यही अभी के लिए reason बताया गया है लेकिन यहाँ पर question क्या है कि क्या हम unbranded जाएंगे क्या कोई दूसरा sponsor नहीं होगा अब क्या है कि समय बहुत कम बचा है तो क्योंकि बहुत लेट decision लिया गया अब यही होता है हमारे देश में लोगों को पहले यहाँ पर जो हमारे officials वगर है उनको पहले decide करना चाहिए था यह सारी चीगे इतन लेकिन जाने से पहले यहाँ पर कई सारे questions आपके मन में आ रहे होंगे कि भारत में sporting ecosystem को अगर हम देखे हैं पूरे sports ecosystem को तो चाइना का कितना presence आपको देखने को मिलेगा तो मैं बता दू कि every कोई ऐसा sport नहीं है जहाँ पर आपको भारत realign नहीं करता है dependent नहीं है चाइना की ले आता है तो आप just imagine कर सकते हो कि यह हर जगा फैले में चाहें table tennis हो, football हो, shuttlecock हो, tennis, badminton racket, gym apparatus, gym gear, कुछ भी आप ले लो हर जगा आपको इनका presence देखने को मिरेगा और even PV Sindhu आपको पता है उनके जो sponsors हैं वो भी leaning ही है आपका लेकिन क्या यह और देशों में ऐसा कुछ देखन मिछले हफते की बात है US commission जो congress जो parliament है वहां की उसकी commission बठाई गई थी उन्होंने अर्च किया था basketball players को, US में basketball बहुत ज़्यादा famous है तो वहाँ पर उन्होंने यह कहा था basketball जो stars हैं, players हैं कि आप जो sponsor करते हो Chinese company को, मतलब आप promote करते हो ना, brand ambassador हो, आप यह करना बंद कर दीज forced labor अपनाए जाते हैं, तो clear evidence यहाँ पर मिला है कि इसकी वज़े से जो US में basketball stars हैं, उनको appeal किया गया कि आप ऐसा उनको promote मत करिये, इसके अलावा यह भी मैं आपको बता दूँ, खुछ समय पहले मैंने video भी बनाया था, जब जो वहां का lower house है, house of representative, उनकी जो speaker है Nancy Pelosi, उनके द boycott होता है कि नहीं, बट यहाँ पर इस तरह की भी appeal सामने देखने को मिली है, तो यह पूरा video था दोस्तों यहाँ पर भारत ने इंकार कर दिया है कि Chinese sponsor को हम यहाँ पर नहीं लेंगे, अब क्या गलत है, सही है, आप अपने प्रतिक्रिया दे सकते हो, comment section में, और जाने से पह honor of which Greek God, कौन से Greek God के honor में यह जो Olympic Games है, वो आपका खिला जाता था, क्या आप बता सकते हो, इसका जो right answer है, आपको पता ही है, मेरे Instagram पर तो मिलेगा ही, अगर आप वहाँ पर नहीं हो, कोई बात नहीं, Telegram से भी ले सकते हैं, और मैं कई सारे MCQs यहाँ पर डालता रहता हूं, तया जानता है प्रच्व फेघू पता हूं, कि पर देखा कॉरे ची है हूंचा जाप प्रणता है, Gandhi's ability है, काने खायफिसाथ ले झालता है, के वीन से एक पून, कि अनये, कि यारा भालता है।